आखुजब इल्लाहे में शयत्वान राजीन बिस्मिल्लाहे दौस्मान राहीम असलाम लेकुम दोस्तों मौसिन एक बार फिर आप लोगों के खिद्मत पर हाथ दोस्तों मुझे मेरे पास जो टाइम बचता है मेरे ऑफिस टाइम के बाद या बाकी मेरे कुछ प्रेट स्टुडेंट हैं जो मुझे पे करते हैं उनकी असाइम्मेंट बनने के बाद तो मैं मतलब अप्लोड करता हूं तो इंशाला उनको मैं प्रोड़िट इसलिए भी देता हूं दे गिव मी सम रिवार्ड वो मुझे इसके गेंस्पिछ रिवाग पे करते हैं और जो चैनल पर वीडियो आती हैं वहां पे तो मुझे कोई रिवार्ड या इस तरह का कोई फीम नहीं तो इसलिए मेरे पाफ जो टाइम बचिजाता है तो मैं में मतलब इसमा वीडियो बनाके अफ़लोड कर देता हूं और अगर कोई बच्टा मेरे पर मतलब 강ई स्टूड क्पार।under कोरते हैं जा जाता हैं तो याखम उसको बना कि वरिड की फार्मेट में सेंड कर देता ह। तो आप लोग भी देख लिए, अगर कोई बच्टा मतलब आना चाहता है तो मैं हाजर हूँ, मेरी टीम की सर्वीस हाजिर है हम बात करते हैं आज की assignment के हवाले से MGT402 कॉस्टेंड management accounting की assignment number 1 जो आई है उसके हवाले से उसमें दोस्तों हमें कुछ requirement दी गई है वो कुछ ऐसे हैं, on January 1st ABC company had 215 gallon of material in store at RF 45 per gallon मतब कान 30 के हिसाब से material उनके पास available है on 1st January, it means के it's opening balance of that company following information has been extract from books of the company for inventory record during January और January के month में जो है कुछ और transactions भी record हुई है that are as given follow January 5 पर चेज 900 gallon at RF 59 पर gallon जन्वरी पांच जन्वरी को उन्हों जो है 900 gallon और पर चेज की है 59 रुपी पर gallon के हिसाब से जन्वरी नाइन इस्वाइज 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 विरो गैलन टू जॉब 20 चेज से 50 गैलन जो है उन्होंने इस्वाइज कर दी है जो आप 20 को 11 जन्वरी को उन्होंने क्या किया है जी 150 गैलन डाइन रिरिट्टी इन क्वालिटी और ट्रांफर टू एप्सीट स्टॉक और यह जाया हो गया उनका स्टॉक जो उन्होंने पांच जन्वरी को परचेज की गया है उसमें से 80 गैलन जो है वह एवाइज इफेक्टिव गूड उस कंपनी ने उदर हर रिटर्न कार भी नहीं नेक्स्ट क्या है जी इसने कुछ अंडिशनल इंफोमेशन है त्यूरिंग दे सीम पिरियड हंडर्ड डिरेक अधिक लेबल और मतलब इनकर्ड होएं एक फार घंटे काम किया लेबर ने डारेक लेबर वाज नीशाफ एंड सेक्टिर अगरेड अप्लाइड रिट आरेक लेबर और मतलब एस जहां वह हमारे जो अप्लाइड बनेंगे वो पर लेपर और के साफ अब बनेंगे और जो एक घंटे की की मतलब तो 60 रुपीज तो 60 multiplied by 100 तो यह 6,000 रुपीज अप्लाइड स्वेच बन जाएंगे एक्ट्राइड एक्ट्राइड पीरिड वाज 17,500 मन्थ एंड इन्वेंटरी वाज फिनिश गूज और की प्रॉसस वर 13,750 इसका मतलब यह है कि हमारे फिनिश गूज की इन्वेंटरी और की इन्वेंटरी इन्वेंटरी इस 12,450 रिस्पेक्टिवली तेर वाज नो बिगिनिग इन्वेंटरी हमारे पस कोई मतलब फिनिश गूज की या वरक इन्वेंटरी नहीं है रिक्वाइड के अजिप्रिपेर मेटेरियल लेजर कार्ड अंडर फाइफो इस पहले आएगी वह हमने पहले आउट कर देंगे एक तो बात हो गई है अचा दूसरी को जो हमें रिक्वार्मेंट इस अफेफ्रमेंट एक या इस प्रिपेर कास्त अफ बुड्ज स्टेटमेंट वर्ग मांथ जन्वरी और दूस्री हम ने कास्ट अफ बुड्ज स्टेटमेंट पनाने या या आईए इसके सल्बीशन के दिरफ चलते हैं सबसे कहले दोस्तों ह सब्सक्राइब कर दोस्तों यह हमारा मेटेरियल एजर कार्ड बनता है इसका जो फार्मेट है वो यह है सबसे वहले डेट्स आ जाएंगी उसके बाद हमने तीन कॉलम्स और बनाएं एक रिसीव का एक इसूब का एक बैलन्स का और उसके निचे पर तीन-तीन सब हैडिंग्स की एक यूनेट की एक और एक टोटल की अजब हम यूनेट लिखेंगे जितने हमने रिसीव किया है तो उनकी पर यून कॉस्त लिखेंगे और फिर उनको दोनों को आपस मॉल्टिप्लाइ करें किसका टोटल लिखेंगे सेम एज़िव वीविल डिपीर दिस इन इसूब हम इसको बैलन्स में भी रिपीट करेंगे के पर यूनेट कॉस्त आजाएगी और यूनेट आजाएं कि जितने हमें रिसीव किया है या इसू किया है और फिर उनकी टोटल कॉस्त आजाएगी अब इंडा असाइन्मेंट हमें 1 जंवरी को एक बैलन्स दिया गया और इसको ह हम जो है ओपनिंग बैलन्स में लिखते हैं 215 यूनेट हमारे पास ओपनिंग बैलन्स में पड़े हैं और 45 रिपीज के हिसाफ से पड़े हैं तो हमारे पास जो टोटल कास्ट है तैट इस 9,675 रूपीज मत्याब 9,675 रूपी हो गए जी है हमारी डेट 1 जन अब हमने 5 जन बन जाएगी वो 53 बन जाएगी और 100 मतलब इसमें कि 51,100 जो है हमारे टोटल कास्ट बन जाएगी और यह रिसीव जो है यह हम परचेजिस के गेंस्ट करते हैं या किसी डिपार्टमेंट से रिसीव करते हैं वो इसके अंदर आग अब हमने बैलन्स में लिखना है बैलन्स मे इसकी पर युनिट कास्ट है तो यह हमारे पास 351,100 के बन गए नेक्स्ट जो है हमारे पास 9 जन्वरी आगे जिए 9 जन्वरी को हमने क्या किया 9 जन्वरी को हमने दोफों 15 यूनिट जो है और इशूड कर दिये हम हम और पैंतालिस के इसाब से और इसमें हमें यह बताया ग तो इसलिए हम इशूब में 215 यूनिट को पहले इशू कर रहे हैं क्योंकि यह पहले आया 15 है और फर्स्ट आउट करना पड़ेगा तो 215 और इसके साथ हमने 45 मुल्टिप्लाइग किया तो हमेरे पाफ नोबार 667 आ गई है हमने इशू कर दिये और उसके साथ जो है हमने 435 य यूनिट इशू करनी है तो हमारे पाफ जो है 59 रेट के साथ बाद में आई था तो 59 से इशू किया तो यह हमारे पाफ 25-665 रुपे के बाद गया अब हमने बैलंस लेकना है अब उपर देखें हमने 215 जो यूनिट पढ़े थे उस में से हमने 215 के 215 यह इशू कर दिए क्य है 465 यूनिट बच जाएंगे वह 59 के हिसाब से बचेंगे तो हमारे पर तो जो टोटल कॉस्ट पचेंगी वह बचेंगी 27435 अब सर्दन हमने कहा कि 11 जनवरी को 11500 यूनिट जो हमारे डिस्ट्वाइज हो गया है जाया हो गया तो यूनिट भी हमने इस 465 में से निकालने है 59 डेट के साथ जो टोटल वैल्यों वह इसकी 27435 है तो डेट से यूनिट हमने और ऐश्यू कर दिया जी 59 के साथ तो यह हमारे पास बाल गया 8800 चाथता हमारे पास अब जो बैलन्स बचेंगा वह हम करेंगे 400.500 माइनस 150 तो यह हमारे पर 315 बचाथता बन गया 59 रेट है और लुए हम आपके जो टोटल वेल्यू बनी है वो है अथारह जार पांट शो पिचासी रुपे की अब मेक्स्ट फॉर्दर नेस थाइस जनवरी को हमने असी यूनिट है वो रिटरं किया है जो हमने 5 जनुरी को परचीज किये थे इसमें 80 यूनिट को हमने रिटरं किया और दे 120 चार बार साथ वो 20 यह हमने रेटांड का लिया अब जो हमारे पार बैलन्स बचाए वो 315 माइनस 80 आ जाएगा जी तो वो हमारे पार 235 का जो रेट है वो 59 के साफ से इन दोनों को आपस मुल्टिप्लाइ करेंगे तो हमारे पार 13800 पर जाएगा तो हमने 27 जनुट तर कहीं हमें इंट्रियन दी गई तो क्लोजिंग बैलन्स जो है एक दा एंड ओफ दिस मन्त मतलब जन्वरी वो हमारे पास सब्सक्राइं के साफ से 13865 के यह हमारा क्लोजिंग दोस्तों यह है हमारा मेटीरियल लेजर कार्ड बाई यूजिंग फाइफो मेथड यह हमारा जो क्वेस्चन हमसे पूछा गया उसमें एक पॉर्शन है दूसरा पॉर्शन के है जी वह हमारा है कास्ट होस्त गुद सोल् का इंजियर ऑफ सेंगेए कइसे बनाएंगे इसमें होती है य्यसमसे पढ़नींग इनवंटरी ऑफिंग इनवंटरियल नमें इपनेन यह वह तो जो को म्हारा पॉफने में जिखले है तो हम यहां पर opening inventory के अंदर गोल लिख लेते हैं उसके बाद होता है हमारा net purchase यह मैंने निकाले है 48380 अब यह net purchase मैंने कैसे निकाल लिए net purchase निकाले का यूठा है वो होता है हमारे पास Purchasing during the year ये हमने निकाल दिया ये मनफ़시면sl 25000 में हम इसमेंके लेष करते हैं Discount Discount चुक्ळामें नहीं दिया तो इसलिए हम लेष करते हैं इसके बाद return return हमें दियो रिटर्ण हमने हमने return 80 Units किये थे 80 Units की जो Custom Cost है वो बनती थी 4720 तो हमने जब net purchases तो यह हमने यहां से नेट परचेव निकालने के बाद नेट परचेव इसके अंदर एड़ कर दी हैं तो यह उपर हमारे पर ओपनिंग इन्वाइंटरी नौवार छे सो पिजहतर था फिर हमने एड़ किया नेट परचेव इवेलिबल फॉर यूज़ है वो है अठावन वार पच्पन 55 आ गया जी अब इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं इसमें से हम माइनस करते हैं क्लोविंग इन्वांटरी क्लोविंग इन्वांटरी भी हमने इस कॉस्चन के जो हमने सर्फ में सॉल किया उस पर हमने निकाल लिया तेरह वार आठ सो तैंसिट की तो यह हम यहां पर फिर क्लोविंग इन्वेंटरी यहां पर ले लिए जी तेरह वार आठ सो तैंसिट का तो हमारे पास डिरेक्ट मेटेरियल आ जाएगा वह आ गया है जी 44,190 अब हमने क्या करना है जी अब हमने इसने डारेक्ट लेबर को एड़ किया डारेक्ट लेबर हमने बताया गया तक एड़ कि उनीच जार है उनीच जार को जब हमने इसमें अड़ किया तो हमरे पाफ प्राइम कॉस्ट आ गया तो तेरह त्रेशट हजार एक सो नवे मतलब 63190 आ गया जी अब हम क्या करेंगे अब इसके अंदर हम एस पो एच अप्लाइड जमा करेंगे एस अप्लाइड यह है वह हमें बताया गया था कि एकजार वोर्कर ने काम किया एकजार गहंते और उसका अप्लाइड अघे और हमने किया जी इसमें टौ्टल स्क्साइड स्क्राइड 29190 आगई और इसके बाद हमने आगे इसमें एक लुज्विंग वर्कें प्रॉजिज जो है वो लेस्ट किया तो हमारे पास आ गया 12,450 और वो भी हमें उसमें दिया हुआ था वर्किन प्रॉसिस का तो जब हम इसमें से लेस्ट करेंगे तो हमारे पास टोड़ आयं जाएगा 56,740 कास्ट अब इसमें क्या होता है टोटल सेक्टिक कॉस्ट में जब हम ओपनिंग व क्लूब को सिप तो कास्ट अजुद्स मेनिफेक्टर जो हमारे पाइवा कि छफंपन साथरू है इसमें लेच्ट जो है हमारे पास क्लोजिंग फिणिश गूड़ को इसमें से लेश कि इसमें भी यह जा है कि तार्फ ऑफ मेनिफेक्टर और इसमें हम एड करते हैं ओपनिंग पर यह समझी हुचनल प्रारिटंगे डिगहीं है जिए हैं। अब आगे क्या करना आगे हुचनल प्लायड थू आगे शाक Google अब हम लोग है इसकी औब लिया नेक्षि終 इतलब है ब्लेज़ेगे हैं आब थेड़ क्वसजाएं करते हम और जो फ्क्लाइद वेरिख return सब्सक्राइब वजाजिए पाँट चाहिएस्टमेंट और काम तो डिए हमारी खास्ट-फूपोट हो तow सब्सक्राइब हो जाएंगे तो हमने कास्ट फूप और एड़ किया एड़ जमा किया हुए तो यह जो अप्लाइड फूप जमा किये हुए तो यह जो आज़ेस्मेंट हाई है यहां केल्पलेट के 11500 की वह हम इसमें आड़ करेंगे तो हम आप तोटल जो है वह कास्ट ऑफ गुड शोल्ड आ जाएगी जो है जो है चवन अबार चार सो नवेर पे दोस्तों यह थी हमारी मतलब असाइन्मेंट अब जी थी 402 की कास्ट अकांटिंग की उमीद है आप दोस्तों मैं आपको तरीके कार बता लेता हूं कि देट इस दा प्रसीजर देट इस दा फॉर्मॉला और वह फॉर्मॉला समझा भी देता हूं तो प्लस माइनस में हो सकता है कि इंकल की उपर नीचे हो जाए तो आप उसको खुद अपने एंड से ही ठीक कर लिया करें और म मेरा चैनल देखते रही है मॉफिन भाई को दुआउं में याद रखिए थैंक्यू वरी मस्त बोफ तो अला हाफिज